रादे रादे सबी को आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं मैंगो चीज रोटी पीजा जी हां जटपट मिंटों में बनने वाली रेसिपी हैं खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी आइए चलते आज की रेसिपी की और यहां पर हमने हापूस आम लिए हैं अलफान्जो मैंगोस आप कोई भी आम ले सकते हो इस तरह से हम मैंगोस को पीलोफ करेंगे यह बहुत जल्दी मिंटों में बनने वाली रेसिपी है आप अपने बचों को टीपीन में भी दे सकते हो उन्हें बहुत पसंद आएंगी बचों को बड़ों को सबको पसंद आने वाली रेसिपी है यहां पर हमने नॉर्मल रोटी का आठा लिया है जो रोटी के लिए हम आठा गुनते वही आठा आएए इस तरह से एक लोई लेंगे थोड़ा से सुप का आठा लगाएंगे इस तरह से हल्क के हाथों से हम रोटी बेल लेंगे अब हम इस पर गी लगाएंगे घी अच्छे से हमें चारो तरव स्प्रेड होना चाहिए थोड़ा से सुप काठा स्प्रिंकल करेंगे इस सरह से कोल करने गवाए फिर से हम इस पर गी लगाएंगे सब जगा अच्छे से स्प्रेड होना चाहिए घी थोड़ा से सुप काठा वाप स्प्रिंकल करेंगे इस तरह से आप त्रिकोन भी बना सकते हो रोटी और चार कोने की बना सकते हो यह आपकी चोईस है अलके हाथों से इस तरह से हम इस गेल कर लेना है यह पर हमने तवा गरम करने के लिए रखा है थोड़ा सकी लगाएं कि एडियम लो फ्लेम पर हम इसे सेखेंगे थोड़े से बबल आये अब हम इसको टन कर लेंगे अच्छे से दोनों तरफ से शेखने है रोटी को यहां पर हमने दो तीन चमस पीसी वी मिश्री का पाउडर लिया है जब रोटी अच्छे से से शेख जाती है तो इस तरह से यह एक एक लेयर इस तरह से ओपन हो जाती है अब हम तीनों कॉर्लर में अच्छे से आम भरेंगे अब हम इस पर घी लगाएंगे घी या बटर कुछ भी लगा सकते है मद्यवांच पर हमें इससे शेखना है इस तरह से बार बार पलट पलट कर क्रिस्पी होने तक हम इससे शेखना है यह देखे एकदम क्रिस्पी हो गया है अब हम इस पर चीज डालेंगे इस तरह से आप भी अपने घर पर बनाईए और मुझे कमेंट सो बताईए अगर आपको मेरी रेशिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक किज़े शेयर किज़े मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले अब हम इसे इस तरह से कट करकर ले लिए ये देखी जितना सुन्दर ये दिकराना खाने में उससे ज़्याद़ टेस्ट है अब हम लगाते हमारे प्यारे प्यारे कानाजी को भूब हमारे कानाजी को तो मेरी सब रेशिबी पसंद आती है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रादे रादे थाइंक्यू सोमाच